गुद मॉर्निंग दियर स्टुदेंट्स, हाव आर यू? आई होग यू आर वेरी वेल। स्टुदेंट्स, अवर नेक्स चैप्टर नंबर इस सेवंटीन अनिमल किंग्डम। अन्स्क्रेंबल दा लेटर्स तु फाइंड आउट दा नेम्स आउफ आनिमल्स। ये कुछ उल्टे-पुल्टे हमें अनिमल्स नेम दिये हैं, जिनको हमने सॉल्व करके लिखना हैं। सबसे पहले जैसे हैं W-C-O, तो ये कौन सा अनिमल बना? काव, C-O-W, एसी नेक्स्ट ये कौन सा बना? गौट, G-O-A-T, नेक्स्ट होर्स, H-O-R-S-E, होर्स, वी सी एनिमल्स आल एराउंट अस, सम एनिमल्स आर वैरी बिग, हम अपने आस पास बहुत से एनिमल्स देखते हैं, कुछ एनिमल्स बिग होते हैं, जैसे की, कैमिल, जिराफ, एलिफेंट, सम एनिमल्स आर मीडियम इन साइज, कुछ एनिमल्स मीडियम साइज के होते हैं, ना बड़े, ना छोटे, बीच वाले, लॉइन, टाइगर, बियर, सम एनिमल्स आर स्मॉल इन साइज, कुछ एनिमल्स स्मॉल साइज के होते हैं, जैसे रबिट, कैट, मॉंकी, सम एनिमल्स लिव ऑन लेंड, कुछ एनिमल्स लेंड पर रहते हैं, सम लिव इन एंड एरांट वाटर, कुछ एनिमल्स पानी में और पानी के आसपास रहते हैं, birds fly in the air they have wings जो birds है वो air में fly करती है उनके wings होती है जिसे parrot, crow, pigeon animals that live in the forest are called wild animals जो animals forest में रती है उनको हम बोलते हैं wild animals कौन सी होती है वो? zebra, fox, loin some animals are useful to us they are kept on farms and are called domestic animals कुछ animals हमारे लिए useful होती है वो कहाँ पे रती हैं? फार्म में उनको हम बोलते हैं domestic animals जिसे cow, goat